आज बाबा कह रहे हैं, जीवन के असली रंग अर्था सुख, सांती, ज्यान, सत्ती और पवित्रता तभी उभरते हैं, जब हम स्वयम के सत्य को जानते हैं, अपने सत्य को, पहला सत्य क्या है? मैं आत्मा हूँ, और दूसरा सत्य क्या है? आत्मा में सात गुन उसमें डाले हुएं, उसमें आप रूपी हैं, उसमें डालना नहीं है, बस मर्ज और इमर्ज का खेल हैं, तो दूसरा सत्य क्या है? कि हम उसकी संता में परम पिता जो पूरी दुनिया करा ज़लत आन्या है, यह तीसरा सत्य है, चौथा सत्य क्या है? देवी देवता हैं पूरे जो ड्रामा बना हुआ 5000 साल में उसमें हमारा हीरो पार्थ है सबका हीरो पार्थ है विसेश पार्थ है हम अपने पार्थ को हीरो बनाए विलन बनाए या कुछ बनाए लेकिन बाबा हमें हीरो पार्थी बोलता है, तो हम accurate ये चार सत्य को पहचान जाएगा लोग, जो भी आत्मा है पहचान जाएगा उस सदा खुश रहे, कुछ मिल रहा, नहीं मिल रहा, फकीर का था न, कि मिला, तो भी आराम से रहा, राजा के हां, नहीं मिला, गाना गाते हु लेकर जाएगे अपनी आत्मा के सातो गुन जो यहां परिमर्ज की हैं, सुख, सांती, आनंद, प्रेम, पवित्रता, ज्यान और सक्ति, ये सातो गुन, तो पहले सबसे पहले खुद को पहचाने मैं कौन, मैं एक आत्मा हूँ, और आत्मा तो साधरन नहीं हूँ, कैसी आत् हूँ, सातो गुनों से मैं भरपूर आत्मा हूँ, उसके बार तीसरा हम भगवान की संतान, डाइरेक्ट, कैसे पता चले कि हम भगवान की संतान हैं, भगवान की संतान माना घड़ी-घड़ी अनुभाव करवाता है बाबा, कि बच्ची मैं तुम्हारे साथ हूँ, लोगो को अधिकारी बनाता है अनुभाव का अनुभाव बनाता है हमारा हमारे अंदर कि देखो हम तुम्हारे पलपल साथ लेगे वारा क्या करते हम लोग देभान में आकर बाबा को किनारा कर देते तो बाबा क्या करें तो बाबा कहता है पहले अपने स्वयम के सत्य को पू आत्मिक भाव में करेंगे 10 परसें और परमात्मा की आद में करेंगे तो 100 परसें प्राक्ति कितना सहाज है इतना सहाज तो कभी किसी जनम में नहीं होगा एक का सौ गुना हो जाएगा लेकिन इस्थीती अपना एनी टाइम जब भी सुप का फीलिंग आए होता है ना कभी- बहुत अच्छा से बात कर रहा है आज मेरा बेटी बेटा बेटी जो जोब में लग गया उसका साधी तेह हो गया खुसी है ना अच्छा लगता है कि बुरा लगता है अच्छा लगता है तो अच्छा लगता है तो बुरा भी लगेगा तो अच्छा लगता है तो बुरा भ जाएगो से आप साधी तै किये सारा तैयारी किये सरी छोड़ दिये सुख मिलेगा सुख नहीं न मिला लेकिन जब सेट हुआ साधी तब कितना उचले मेरी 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 बेटी का साधी लग गया अब ही मिठाई खाओ हम भी खाते हैं उसके बाद टूट गया तो अब दुख की फीलिंग है दुख की फीलिंग हमेशा आनंद की फीलिंग आनंद तो घड़ी घड़ी हम लोग मतब जीवन में हमारे जीवन में भी जैसे बच्चे आएं रियाल्ट लिगा हम भी 99% आगे अब इसमें खुष क्या हो ना फुष क्या ड्रामा में यह नूना हुआ क चुल खारों और पुना हो सुमें रख़ाल्ट विःद्ट रहिए जया हम अधियाल्स मॉर्णची चला को ब्लब सिर्णची तह महिं आपका बाले सर्णची तो अबसे love-730 9 in there लगों को अपना-पनानून्द है। हम लोग क्या करते हैं उसमें उलज जाते हैं। और यही दुख की फीलिंग है। और हम लोगों को एकदम अंदर से बुध्धी से पकड़ लेना है। तो बाबा कहता है हम इन रंगों कानवा इंद्रियों के आकर सर में फस कर करने का प्रयास करते हम सोचते ना कि मतलब सुख यह सुख क्या है सुख क्या है परमात्मा को पाने का सुख लेकिन हम इंद्रियों का सुख में बिजी हो जाते हैं इंद्रियों का सुख में क्या होगा हल चल होगा वह हमेशा के लिए स मेरा बाई बदनाम हुई हम भी बाबा की याद में बदनाम हो गया है कितना मजा है किसके लिए बदनाम करें किसी देधारी लड़के के बदनाम करो भगवान के पीछे भागे सोच भगवान से हमें प्यार हो गया है तो यह नसा रहना चाहिए कि भगवान से प्यार हुआ क्या कर लेगा हम किसी को दुख तो नहीं दे रहे हैं यह अगर भगवान के साथ चल रहे हैं तो मास्टर भगवान बनके ही चल रहे हैं पा भगवान मिला है, लोग एक बार किसी जगार जाकर एक परिवार में थे तो जाकर भूली अरी इसे बात करेंगे नहीं सुरुवात में इसे नहीं बात करेंगे जाकर पूरा ओम सांती में तो रम गई है हम तो यह तो बहांन बोली को ना कैसे इसे बोले हमको और खुसी चरगी है कि उसको विस्वास हो ग्या हुआ हम पूरी रम गए हमको तो और खुसी मिला बहुत महायं है हम लोगों को भी ऐसा करना चाहिए अब सारे लोगों का मन में संकल्प चलना शुरू हो गया और आना भी शुरू हो गया तो अपनी इस्तिति कैसे बनाना है किवल मैं मेरा बाबा और कुछ नहीं बच्चे पढ़ाई करें वो तो नूधा हुआ है लेकिन मेरा प्यार कितना प प्यार कर सकते हैं कितना कर सकते हैं जहां डर है जैसे कि धारना करने क्या करें परिवार वाला नहीं मानता आपका प्यार ही नहीं है जो धारना कर सके प्यार ही नहीं है प्यार रहेगा ना बाबा से तो बाबा रास्ता साफ करें नदी बहती है हमें हमेशा नदी को ही देख को सुचेगी अगर कही बान भी बना जांडा है क्षोटा सा छिद्र खोजह से संदिन्वर कहां से Sakya १े और छी तरह Χिदर कि योivity कि को पमानी को क्या किया जा राज वोतलौह में भरा जा रहा है उसको उसका जो निश्वार्त सेव था यूज रुग दीया जा रहा है आई नदी में बाढ़ा जा रहा है तो को उसी तरह मैं हमika की सेवा करने के लिए तयार होते ह हम फ़कुन आता है और हमारी स्ठीती का प्रभाव उस पर पड़ता है कि अगर कोई रोख रहा है मजबूरी जवर्दस्ती सुरुवात में क्या था लोकिक पिता का अभी तक उनका अनुभाव है कि वह पहली बार रोके हमको बहुत ज्यादा तो वह थोड़ा से अग्सिजेंट होने वाला था बच गया कुछ हुआ नहीं बस डराया गया उनको दूसरी बार सोचे चलो यह इतिफाक हो सकता है दूसरी बार फिर हमको डाटे तो दूसरी बार फिर होने लगा एक्सिजेंट आइसा नहीं हम एक्सिजेंट के लिए मना रहे थे कि कोई लेकिन हुआ दूसरा वर कहीं हम गलत तो नहीं कर रहे हैं फिर देखा अंसुना कर तीसरा वर जब हुआ जब होए अब इसको मना कर नहीं सकते यह कोई साधरन कारे नहीं कर रही विश्वास हो गया जो बगल वाली थी रोकी थी और बद्नाम की थी दूसरे दिन ही गई विश्वास रखे मेरे उपर पूरे परिवार को हम लेके चलेंगे समाज को लेके चलेंगे पूरे विश्व को लेके चलेंगे यह मेरा लक्षे लक्षे यह नहीं कि हम इसको छोड़ दे उसको हम यहां से छोड़के भागे मेरा कर्मों में डिखा हुआ है कि हमको तकलिफ ह हम कहीं भी चले जाएंगे तकलिफ होगा बिमारी के रूप में आ जागा तो किसकी उपर रहेगा नहीं हमको लेके सब को जलना है तो वो बोली कि नहीं फोड के चली जाएगी यहीं परोकिक हुआ तो Yes पत्थर से टकराई और हाथ में पैर चोट लग गया सायद कुछ हुआ था उसका तुरंत हमको आवाज देने लगी आ तो तुरंत आवाज देने लिए आओ आवले कल ही हमसे लड़ाई कि आज क्या हो गया तो बोली दुखन हमको चोट लग गया तुरंत मुझ लेकर दोड़े कि देखे हम लोगों को कुछ भी नहीं रखना लेकर दोड़े तो रोने लगी गला लगके कि नहीं हम तुम्हारे लिए सोच रहे थे क्या सोच रहे थे तो नहीं तुम हमसे दूर ना हो जाओ ये तो बहुत अच्छा लगा हमको कि बगल अगल कभी लोग बोला कि हमसे दू पूरा यह कि नहीं हम आप से दूर के आप माहा है मेरी देखिए कहीं काई लौकिक ताभी सब्दी यूज करना चाहिए मा मेरी लौकिक मा तो दूर में है सास है नहीं आप ही नहीं मेरी माह है हम आपको कैसे छोड़ देंगी तो उनको आज तक लग रहा ना कि बहुत अच्छ है देखिए आज भी बहुत अच्छा अंदर में क्या सोचे मतलब नहीं सामने से तो नहीं कुछ कर सकती है हम लोगों को जितने लोगों से बिले सब को लेके चलना है सब को हां तो बाबा कहता है इंद्रियों से उपराम होकर यह सब करो इंद्रियों से उपराम मतलब यह भ जो मजा है कि अब मजा नमजा जहां हम थाइखती है कि भी बिगन आता है और जितना हुँआ कि समर्पर देती जो सरी कभी देते जो सही जो मन का भी देते जो मेरा है एक एक संकल्प बाबा किवल बेहत के कारे में लग जाए तो बाबा कहता है इंद्रियों के सुख से उपराम रहो कोई भी देभान के जो परिस्थितियां हैं उससे उपराम रहेंगे ना तभी वो मजा मिलेगा पहले हम नहीं जानते थे कि यह मतलब आनंद क्या होता है आनंद है हम नों सुख है न कि जो सुख है न यहीं आनंद है यह आनंद नहीं है आनंद है आनंद तो तब है जब विखन बड़ा आए और उसको पार कर विजयी बनते अंदर का सुख होता है है ना फिर सुख में भी और पुन्नी का खाता जमा करते हैं वो आनंद है दुख मे में भी सुक की फीलिंग की भगवान मिला मेरे साथ सब अच्छा और नसे से वोते हैं कि मेरे साथ कुछ गलत हो ही नहीं सकता है यह आनंद है उस पर विश्वास करना आनंद है यह हम लोगों को रखना है तो बाबा कहता है अपने वास्त्विक स्वरूत में टीको अपने वास हमिए को वानद दे तो पहले तो अपने जीए अपनी आजल हो जाईये है न मन अरव और भुद्धी मिफघ्या नमतलें लोग कि जो किसी से हारे नहीं कोई संकल्प ना चलाएं लेकिन चल ही जाता है डिपाला आपकह सोगाचला मर्त छाल में आपके यहersa 29 अभी से फाले思 Spogn esquire इस भीके दीरे दीरे अपने रौन में इसमें आप उछेंधानम काम कर रहे हैं अब घर में भी कोई काज होता है ना तो जितने भी परिवार वाले ना सब को ते तुम इधार करो तुम इधार करो एक दिन बोल दियें कि आप क्या कर रहे हैं बीना ओडर के सारा काम हो जाएगा कि मेरा ओडर से सारा काम हो रहा है तो देखिए यह कितनी और उन पर जब पढ़ता ना तो नहीं कर पाती है हम लोगों को बाबा कहता है लच्मी और नारायन दोनों का सवरू धारन करो हर एक स्थिती में सेवा धारी बन कर रहो अभी हम मालिक नहीं अभी जो मालिक समझते है ना वो बाग में नौकर बन जाए नहीं अभी हमको नौकर बन कर रहना है और नौकर ने और नौकर तो बने लेकिन अंदर में फिलिंग ने हमनों सब परिवार है यह परिवार का फिलिंग ज्यादा अच्छा लगता है यह राजा प्रजा साहुकार चुलो बाबा बोलता है सब परिवार के बहुत अच्छा लगता था यह सब जो भी आता था ना एक परिवार की फीलिंग के साथ बहुत अच्छा लगता था यह सब जो सेरियल देखने में बहुत प्रेरना भी मिला पहले ये सब चीज़ हम बहुत देखते थे तो बहुत अच्छा लगता था तो बाबा हमेशा कहता कि बच्चे अपनी आपको तयार करो बाबा ने कहा है कि आप स्वें के लिए भी सोचना बंद करो अपनी लिए पी सोचते हैं कि यह हो जाए बाबा ऐसा कर लें यह ये तयार बेहत के लिए लोग आज बंधन में बाबा उनको अजादी मिल्जाय कल्यूग है कल्यूग में सभी दुखी हो रहे हैं बाबा उनको अजादी मिल जाय हमेशा 24 घंटे यही संकल्व बेहद का तो आपका कल्यान होगा की नहीं जब बेहद का सोचेंगे तो बेहद पानी बरस जाए उपर से पानी बरस जाए तो पानी जब बरसेगा तो आपके घर नहीं बरसेगा क्या है बरसेगा ना तो उसी तरह है कि हमें 24 घंटे बेहद का यहुत कि अबिलेटें सातरों कि उसकास सभू नहीं नश्ड नियुक्टति तो बिल्कुल भी नहीं वाबाजाने क्यूंकि फासना नहीं है भी फ़ीलिंग भी आजहें वाबा माँ है ना ठीक हो जाये बापा है ना ठीक हो जाए हहा बेहत की द्रिष्टी तो एक साथ सबको सकास दे उसमें कोई माना नहीं आपकी स्थीति अगर उससे डिटाइच है तो सकास दे अगर आप अटेच नहीं तो दीजी सकास तो पूरा होगा लेकिन आपको उतना देरना कीवल संकुचित जमा होगा बेहत का जमा नहीं होगा तो अपनी स्थीति को डिटाइच करके उसके बास सकास दे कोई दिक्कत नहीं परिवार को क्यों नहीं देंगे लोकिक परिवार है न देना भी है देंगे लेकिन अपनी स्थीति को चेक किजिए ऐसा नहीं कि भक्तिमार जैसा बाबा मेरे बच्चे को ठीक कर दो मेरे पती को यह कदो वह नहीं बाबा मेरी स्थिती में कोई हल चल नहीं बच्चे बिमार हैं आप का बच्चा आप जान रहें किसफाब किताब कैसे चुक्टु करना चिंता क्यों करें तब फिर आप सकास देंगे कि बाबा आपका हाथ रखा रहा यह बिल्कुल ठीक है तो पूरा हो जाएगा तो हम अपनी अंदर चीक करें कि हम कहां कहां फसते हैं बहुत सुच में हैं फसना बोलते हैं बड़े बड़े रसियों को तो हम काड़ दिए लेकिन जो महीन तार होता हम पतला कितना होता हैं लेकिन मजबूत होता है तो यह बाबा कहतां देखो वाये रणवा कल वो hold ठीक नहीं के प्रेरित होकर वर्त्मान को ठीक कर लो बीती को बिंदी लगा देना मतब जो सीखने कभी है उसको भी सोचने के लिए मना हो जाता है बीती को बिंदी लगा मतब उसमें उल्जो नहीं लेकिन उसी से सुल्जो भी समझो कि बीती में हमसे क्या गलती हुआ है उसके बाद उससे वर्तमान ठीक करो और वर्तमान से आपका भवी से नैचुरल है कि ठीक होगा ही एकदम तो अपनी इस्थीती को बना कर चले बहुत मज़ा है बहुत अच्छा लगी और सदाकाल के कभी-कभी होता था उदास होते थे तो अभी होता है लेकिन बाबा को बोलते बाबा को सदाकाल किनी चाहिए लेकिन अगर नहीं हो रांज है तो तुम कर दो तो आपका इस्थीती कैसे समझ में आएगा ना कि आप नैचुरल की ओड़ जाएंगे अपने आप आपको महसूस होगा कि एकदम इस्थीर है कुछ देखती है कि उपर कोई फर्क नहीं पढ़ रहा कुछ भी देख रहे है य उ मैं आपकु में आपको उयाँ